ऑलराइट, चलो स्टार्ट करते हैं। इस सेशन में हम बात करने वाले हैं Calculation of Time Period। देखो, इससे पहले जो अभी तक हमने बात कर ली वो हमने बात कर ली कि आपका आ, कोई भी मोशन सिंपल हार्मोनिक है, उसकी कंडीशन क्या होगी, F is equal to minus K X, और उससे acceleration, equation of motion, velocity और ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे डिराइव कर ली, इसका रिलेशनशिप देख लिया, इनके ग्राफ बना के देख लिए, और उसी के साथ साथ हमने फेजर डायग्राम भी कर लिया। और फेजर डायग्राम क्यों इंपॉर्टेंट है वो भी मैंने आपको समझा दिया, और एट the same time उसके ऊपर सवाल भी सॉल्व कर लिए। अब बात यह है कि आपका Calculation of Time Period जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, because अगर हमें एक कोई भी जो आपका मोशन हो रहा है उसका टाइम पीरियड पता चल गया, कोई भी ऑसिलेटरी या पीरियोडिक मोशन है उसका टाइम पीरियड अगर पता चल गया अपने को, तो उसके बाद पूरी कहानी, उसके बाद अपना टाइम पीरियड से आपकी ओमेगा आ जाएगा और वो सारी कहानी आ जाएगी। उसके बाद पूरी कहानी उसकी लिख सकते हैं कि पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर क्या होएगा उस पार्टिकल का। तो उस मोशन के लिए टाइम पीरियड पता होना बड़ा ज़रूरी है। ना अब हम यहाँ बात करने वाले हैं चार स्टेप्स की। वो चार स्टेप्स आप फॉलो करेंगे, ये आपके लिए रामबाण तरीका है। ये चार स्टेप्स फॉलो करेंगे तो आप किसी भी सिचुएशन का टाइम पीरियड निकाल सकते हैं। और जो अपने चार स्टेप्स हैं वो ये हैं कि स्टेप वन है, when particle is in equilibrium position, balance are balance all forces acting on it and locate the equilibrium position. ठीक है, तो वहां पे हमें मैथमेटिकली बताना है कि उसके ऊपर सारे फोर्सेज हमें बैलेंस करने हैं इक्विलिब्रियम पोजीशन पे। नाउ इस इक्विलिब्रियम पोजीशन से पार्टिकल को उसके बाद हल्का सा स्लाइटली डिस्प्लेस करो, हल्का सा वो डिस्प्लेस होएगा, तो उसके बाद सारी इक्वेशन वहां पे हमें फिर लिखनी है, एफबीडी बना के नेट फोर्सेज उसके वहां पे लिखने हैं। एक बार हमने ये कर लिया, उसके बाद स्टेप थ्री है, अब इस नई पोजीशन पे उसके आपके फोर्सेज लिखने हैं, और उसके बाद अगर F is equal to minus K X का फॉर्मेट आ गया तो वो अपना टाइम पीरियड बता देगा। तो इसके स्टेप्स जो हैं, पहला स्टेप ये है कि आपको F net at equilibrium position, at equilibrium position आपको F net equal to zero की इक्वेशन लिखनी है। यही सेम स्टेप्स है जो ये जो हम फॉलो करने वाले हैं या एसएचएम की सिनेरियो में, फ्लूइड मैकेनिक्स में, इलेक्ट्रोस्टैटिक में, या फिर आपका एमईसी जो होता है वहाँ पे डायपोल का जब हम टाइम पीरियड निकालते हैं, सेम स्टेप्स है जो किसी भी चैप्टर में एसएचएम के सिचुएशन में आप फॉलो कर सकते हैं। तो पहला स्टेप हो गया इक्विलिब्रियम पोजीशन पे आपने F net equal to zero की इक्वेशन लिखी। नेक्स्ट स्टेप हो गया now displace slightly by X, हल्का सा उसको एक्स से डिस्प्लेस करना है, और उसके बाद आपको फिर इक्वेशन लिखनी है उसकी। अगर F net equal to zero, यहाँ पे हम कहेंगे if F net equal to minus K X equation आ गई, देन आपका टाइम पीरियड हो जाएगा two pi under root M by K. ये आपका टाइम पीरियड बाय डिफॉल्ट हो जाएगा। उसका रीज़न ये है कि F net is equal to minus K X ही आ गया, उससे आपका ये ओमेगा आ जाएगा और ओमेगा की वैल्यू अपनी हो गई under root K by M, तो उससे हम टाइम पीरियड लिख सकते हैं और टू पाई बाय ओमेगा, यानी कि हो गया two pi under root M by K, ठीक है। ये आपका जनरल सॉल्यूशन है। तो इसको एक बार यहाँ स्टैंडर्ड फॉर्मूला यहाँ लिख लेते हैं। तो आपका टाइम पीरियड जो आएगा two pi under root M by K, अगर F is equal to minus K X की सिनेरियो इक्वेशन है। इसी का इन जनरल अगर हम ये भी लिखना चाहें फॉर्मूला भी लिख सकते हैं टू पाई अंडर रूट ये आपका inertia factor divided by spring factor. इसका मतलब क्या है ये अभी समझाता हूँ। Inertia factor divided by spring factor, in general आप किसी भी सिनेरियो में ये वाली चीज़ भी लिख सकते हैं। अब इसको ऐसे देखना, अलग अलग सिनेरियो में हर बार ये तो हम बात कर लेते हैं, ये हमने सारी कहानी कर ली स्प्रिंग के लिए, पर अगर एक आपका ड्रम पानी में ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है, उस केस में स्प्रिंग कहाँ है, तो उस केस में हम यहाँ पे लिखते हैं inertia factor divided by spring factor. अब ये बात आपको एग्जाम्पल करेंगे तो समझ में आ जाएगी, ठीक है। और अब इसके ऊपर सवाल करना शुरू करते हैं। तो सबसे सिंपलेस्ट एग्जाम्पल हो गया कि मान लीजिए आपका ये स्प्रिंग ऐसे लटका हुआ है और ये आपकी मीन पोजीशन पे है, यहाँ कहीं पे आपकी नेचुरल लेंथ थी, उसका नेचुरल लेंथ से कितना नीचे है उसका एसएचएम से कोई लेना देना है नहीं, ठीक है। सो ये आपका मीन पोजीशन है। इस जगह पे अगर आपने पहला स्टेप फॉलो किया, आपने लिखा एफ नेट की वैल्यू लिखी will be equal to zero, तो एफ नेट आप यहाँ लिख सकते हैं M G will be equal to K X, नीचे एम जी, या ऐसे लिख सकते हैं M G minus K X equal to zero, ये आपका एफ नेट आ गया, नीचे एम जी ऊपर के एक्स आपका यहाँ अप्लाई हो रहा है। नाउ इसको इसके बाद हमने डिस्प्लेस कर दिया, लेट से माइनस एक्स से हल्का सा, एक्स से हमने हल्का सा नीचे की तरफ डिस्प्लेस किया है, तो हमारा पहला स्टेप हो गया, और उसके बाद एक्स से डिस्प्लेस किया, सेकंड स्टेप हो गया। थर्ड स्टेप ये है कि अगर इसको अब यहाँ पे नई इक्वेशन लिखनी है। अब इसकी जो पहले एक्स नॉट मान लो एक्सटेंशन था और अब इसका स्प्रिंग में extension X naught plus X हो गया है, तो इसकी जो इक्वेशन लिखी जाएगी आ, वो आप इसकी इक्वेशन लिखेंगे F net will be equal to M G minus K X naught plus X, because अब आपका स्प्रिंग में extension X naught plus X आ चुका है। So which implies right hand side हो जाएगा आपका M G minus K X naught minus K X. Now पहली इक्वेशन से M G is equal to K X है, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, विच इम्प्लाइज आपका एफ नेट जो है वो हो गया is equal to minus K X. Now ये अपना यही वाला फॉर्मेट आ गया F is equal to minus K X का। इसका मतलब ये है कि टाइम पीरियड हम डायरेक्ट लिख सकते हैं इसका two point root M by K, ये आपका टाइम पीरियड हो जाएगा। नाउ इसी का एक और एग्जाम्पल करें तो बहुत सिंपल सिंपल काम होता ही है, ठीक है। सो सिनेरियो ये है कि आपका मान लीजिए ये इंक्लाइन प्लेन है थीटा एंगल है, आपने यहाँ पे एक स्प्रिंग को ऐसे बांधा हुआ है, एम मास है, के उसका कांस्टेंट है, ये आपकी मीन पोजीशन थी। अब आपने इसको हल्का सा ऐसे ऐसे एक्स से डिस्प्लेस किया और अब ये ऐसे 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 चम कर रहा है। हमें इसका टाइम पीरियड बताना है। Now again यही वाले स्टेप्स हम फॉलो करेंगे। आ, पहला स्टेप है जिसको हमने लिखना है, क्योंकि इक्विलिब्रियम पोजीशन है, F net equal to zero होएगा, which implies आपका M G sine theta minus K X naught will be equal to zero, क्योंकि ये आपका एक्सटेंशन जो एक्स नॉट आया है और M G sine theta equilibrium position है, एफ नेट यहाँ पे जीरो होएगा। सो इसको लिख सकते हैं M G sine theta will be equal to K X naught, ये आपकी इक्वेशन नंबर वन बन जाएगी। नेक्स्ट स्टेप है आपको हल्का सा एक्स से डिस्प्लेस करना है। अब इसके बाद जो एफ नेट की इक्वेशन होएगी उसको हम लिखेंगे F net will be equal to M G sine theta minus K X naught plus X. क्यों? क्योंकि अब एक्सटेंशन स्प्रिंग में आपका एक्स नॉट प्लस एक्स आ गया, तो ये एक्चुअली आपका स्प्रिंग फोर्स होएगा। तो इसी को एफ नेट की इक्वेशन लिखेंगे, ये बनेगा आपका M G sine theta minus K X naught minus K X. Again ये दोनों टर्म कट जाएंगी, आपकी एफ नेट की वैल्यू आ गई माइनस के एक्स, इसका मतलब टाइम पीरियड हो गया two pi under root M by K. Direct आप उसके बाद uh, ये वैल्यू लिख सकते हैं। सो I hope इससे चीज़ें आपको क्लियर हुई हैं और इसके सवाल सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट सिनेरियो, नेक्स्ट सिनेरियो ये है कि मान लीजिए आपका राइट, ये आपका स्प्रिंग कांस्टेंट है, ये आपका स्प्रिंग है विद कांस्टेंट के, ये आपका मास है और इस वक्त सारी दुनिया में शांति है, ऐसे इक्विलिब्रियम पोजीशन पे, लेकिन हमारा मन कर रहा था, संडे बैठा, संडे था, करने को कुछ नहीं था, हमने इसको एक टपली मार दी, एक्स से हमने डिस्प्लेस कर दिया। अब हमारा काम है कि यहाँ पे हमें बताना है कि इसका टाइम पीरियड क्या होगा। नाउ ये स्प्रिंग यहाँ भी होता है, यहाँ भी होता है, दोनों भी लगा सकते हैं, ऊपर भी लगा सकते हैं, अलग अलग सिनेरियो होते हैं, ठीक है। सो इस वाले केस में अगर हम इक्वेशन लिखेंगे तो पहले तो नीचे लगा इस ब्लॉक के ऊपर एम जी, ऊपर आपका लगा, एक काम करते हैं, रुको, स्प्रिंग को यहाँ मूव कर लेते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, टाइम पीरियड सेम आएगा, कुछ और सिखाना चाह रहा हूँ, ठीक है। सो ये टाइम ऊपर आपकी टेंशन आ जाएगी, तो इस केस में आप लिखेंगे tension will be equal to M G. Now यही टेंशन आपकी स्प्रिंग में कन्वर्ट होएगी और आपका पहला स्टेप है, आप लिखोगे F net equal to zero, तो यहाँ पे आपका एफ एस पी जो आ जाएगा, यानी कि F S P minus T will be equal to zero, और एफ एस पी जो है उसको आप लिखोगे K X naught minus M G will be equal to zero, ये आपकी पहली कंडीशन बन जाएगी।
राइट नाउ अब इसके बाद हमने ये इक्विलिब्रियम की कंडीशन बन गई। सेकंड स्टेप ये है कि हमने इसको एक्स से डिस्प्लेस किया है। राइट अब उसके बाद जो आपका थर्ड स्टेप होएगा, थर्ड स्टेप में क्या है कि हमने इसको एक्स से जब डिस्प्लेस कर दिया तो हमें एफ नेट की इक्वेशन लिखनी है। आपकी एफ नेट की इक्वेशन बन जाएगी, F net will be equal to equation यहाँ पे हो जाएगी आपकी will be equal to M G minus K X naught plus X, right. और अगेन ये फिर uh, अभी तक अगर आपको you got a hang of it तो आपका एम जी और एक्स नॉट कैंसिल हो जाएंगे, तो आपकी एफ नेट की जो वैल्यू है uh, वो आ गई माइनस के के एक्स, यानी कि आपका टाइम पीरियड हो गया two pi under root M by K. तो इन सारी सिचुएशन में आपका time period two pi under root K M by K आ जाएगा। तो स्प्रिंग यहाँ होती यहाँ होती कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर स्प्रिंग यहाँ पे लगी हुई है, NEET में ऐसे सवाल पूछते नहीं है इसलिए मैं यहाँ पे कर नहीं रहा हूँ, JEE वालों के लिए I will create a separate video कि यहाँ अगर स्प्रिंग है तो उसका एम बाई के नहीं आएगा, तो उसको ये मात्र याद रख लेना कि हर बार एम बाई के आता है, वहाँ पे के इक्विवेलेंट बदल जाएगा आपका। तो अगर इसको आपने एक्स से डिस्प्लेस किया है तो यहाँ पे जो स्प्रिंग लगी है वो अलग तरह से खींचेगी। JEE में एडवांस में तो यहाँ पे दो चार पांच अलग अलग पुलियाँ लगा के और फिर अलग अलग मोशन करवाते हैं और आसान होते हैं सवाल, बेसिक्स तो यही है उसके, बट थोड़ा सा टाइम उनको ज़्यादा मिलता है एडवांस में करने का, इसलिए थोड़े लंबे सवाल होते हैं वो, ठीक है, पर बेसिक चार स्टेप यही हैं आपके। तो ये सिचुएशन में अपना टाइम पीरियड हो जाएगा। नाउ इसके बाद बात करते हैं स्प्रिंग के कॉम्बिनेशन में कि जब आपने सीरीज पैरेलल या या मिक्स कॉम्बिनेशन बना रखा है उस केस में टाइम पीरियड कैसे आएगा। अगर अपने को ये सिनेरियो दिया हुआ है कि मान लो कुछ सिनेरियो ये है कि ये आपका एक स्प्रिंग, ये आपका दूसरा स्प्रिंग, ब्लॉक यहाँ रखा हुआ है, ये के वन, ये के टू और ये आपका एम मास, राइट, और इसका अब हमें टाइम पीरियड बताना है। तो इसका टाइम पीरियड आप लिखेंगे two pi under root M divided by K equivalent, ठीक है। अब ये क्योंकि आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन है तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में हमें पता है के इक्विवेलेंट की वैल्यू आपकी के वन प्लस के टू हो जाएगी। एन एल एम में इस पर हम बात कर चुके हैं कि दोनों स्प्रिंग का ढीठपना काम आएगा, मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा चुका हूँ कि उस केस में आपका के इक्विवेलेंट जो है वो के वन प्लस के टू हो जाएगा। नाउ सिनेरियो अगर ये है कि आपका एक स्प्रिंग के वन के टू, ये आपका मास ऐसे रखा हुआ है, इसको आपने डिस्प्लेस किया, टाइम पीरियड आपका दोबारा फिर two pi M K two pi under root M by K equivalent होएगा। इस केस में के इक्विवेलेंट की वैल्यू आप लिखेंगे K one K two divided by K one plus K two, ये आपका के इक्विवेलेंट आएगा। तो यहाँ पे जो स्प्रिंग फैक्टर है आपका वो ये वाला फैक्टर बन जाएगा। नाउ इसी केस में अगर सिनेरियो ऐसा है कि आ, ये आपका एम मास है, ये के वन है और ये के टू है। अब इसको आपने यहाँ से ऐसे डिस्प्लेस किया है। इस केस में ये वाला जो कॉम्बिनेशन है, एन एल एम में इस पर बात कर चुके हैं, डेमोन्स्ट्रेट कर चुके हैं इस चीज़ को कि ये वाला आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन है। तो इस केस में आपका जो के इक्विवेलेंट आएगा वो आपका के वन प्लस के टू होएगा, because जब आप इसको एक्स से डिस्प्लेस करोगे तो दोनों स्प्रिंग का ढीठपना, दोनों का स्टबर्ननेस, दोनों की टफनेस आपको एक साथ देखने को मिलेगी। इसको आप दबा रहे हो, इसको आप खींच रहे हो, तो दोनों रेजिस्ट करेंगे, तो इसका के इक्विवेलेंट ये होएगा। आप डायरेक्टली इसको रिजल्ट को यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। और इसी के अलग-अलग बहुत सारे कॉम्बिनेशन होते हैं, और एक्चुअली जो कॉम्बिनेशन है आपके ये एन एल एम के सवाल हैं जहाँ पे आपको के इक्विवेलेंट निकालने की ज़रूरत है, और यहाँ पे तो आपको बस वैल्यू फिट करनी है, ठीक है। सो ये सवाल मुश्किल नहीं होते हैं। अगेन यहाँ पे नेक्स्ट वैरायटी के सवाल ऐसे होते हैं कि आपने एक स्प्रिंग लिया जिसका कांस्टेंट के था, लेंथ उसकी एल थी, इसको अब हमने दो पार्ट में कट कर दिया। तो एक आपका स्प्रिंग है जिसकी लेंथ है एल बाई थ्री और एक और स्प्रिंग है जिसकी लेंथ है टू एल बाई थ्री। अब इन दोनों को हमने कॉम्बिनेशन ऐसे बनाया है कि ये एक स्प्रिंग है, दूसरा स्प्रिंग है, इन दोनों को आपने ऐसे ज्वाइन किया है, एम मास लटकाया, तो इनको पैरेलल ज्वाइन करके अब हमने यहाँ पे ये सिनेरियो बताया है और ये बताना है कि इसका टाइम पीरियड कितना होएगा। नाउ इस केस में क्योंकि इसकी, अच्छा एन एल एम में इसके ऊपर फिर हम डिस्कशन कर चुके हैं तो मैं आपने आपको रिपीट नहीं करूँगा। सो ये वाला जो स्प्रिंग है इसका के डैश जो आएगा वो के डैश आपका थ्री के हो जाएगा, इसका जो के, के वन कह लो इसको, ये इसका जो के टू होएगा वो थ्री बाय टू के हो जाएगा। नाउ इस केस में जो इनका के इक्वलेंट आएगा वो आपका इन दोनों का सम हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा three K plus three by two K. So इसकी वैल्यू हो गई यहाँ पे छः तीन नौ, सो के इक्वलेंट आ गया नाइन बाय टू के, और टाइम पीरियड आपका simply two pi under root M divided by nine K और ऊपर टू आ जाएगा। ये आपका इसका टाइम पीरियड हो जाएगा। तो सवाल मुश्किल नहीं होते हैं, इसके लिए बस आपको के इक्वलेंट निकालने की ज़रूरत है और उसके ऊपर हम एन एल एम में काफ़ी चर्चा ऑलरेडी कर चुके हैं। अच्छा, इसी के ऊपर आपसे 2017 में NEET में एक बहुत प्यारा सवाल पूछा गया है, उसका ऑलरेडी सोल्यूशन मैं आपके लिए इस यूट्यूब चैनल पर डाल चुका हूं, तो प्रीवियस सोल्यूशन में जाएं और वो 2017 का NEET का सवाल पक्का चेक कर लें, because वो हर किसी से नहीं होता है, मुश्किल नहीं है पर वो सवाल में लोग फंस जाते हैं। तो उस तरह के सवाल अगर आपसे NEET में पूछे जा रहे हैं, मेंस में तो पूछते हैं ऐसे सवाल, पर अगर आपसे NEET में भी पूछे जा रहे हैं तो आपको सॉल्यूशन करना आना चाहिए। Go through that question as well, उससे आपके कॉन्सेप्ट और क्लियर होंगे। चलो इसी पे प्रैक्टिस पे, प्रैक्टिस के लिए कुछ और सवाल करते हैं। तो हमारे को कुछ स्प्रिंग दिए हुए हैं, अलग-अलग कॉम्बिनेशन है, हमें यहाँ पे टाइम पीरियड का रेशियो बताना है, ठीक है। सो पहला सिनेरियो है कि ये आपका एक स्प्रिंग है जिसका कांस्टेंट के है, मास एम आपने उसको ऐसे लटका रखा है, इसका टाइम पीरियड टी वन है। आ, दूसरा सिनेरियो है कि आपका दो स्प्रिंग है, उन दोनों को आपने ऐसे लटका रखा है, दोनों का कांस्टेंट के के और इसका टाइम पीरियड टी टू है। तीसरा सिनेरियो है कि आपने दो स्प्रिंग है उनको के के उनको सीरीज में लटकाया, एम मास यहाँ पे लटकाया हुआ है, इसका टाइम पीरियड टी, टी थ्री है। सवाल ये है कि find T one is to T two is to T three, इन दोनों के टाइम पीरियड का रेशो बताना है। देखो अब ये रेशो का सवाल है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, मास तीनों का सेम है और इसमें वेरिएशन देने के लिए हमें मास का मास भी अलग-अलग दे सकते हैं कि एम मास और फोर, यहाँ पे एम फोर एम और सिक्सटीन एम और कुछ इस तरह का डेटा भी दे सकते हैं। पर इस सिनेरियो के हिसाब से देखें तो आपका टी वन जो आएगा that will be equal to two pi under root M divided by K equivalent, और इसमें के इक्वलेंट की वैल्यू के होएगी, तो यहाँ तो आपका टी वन हो गया। T two will be equal to two pi under root M divided by K equivalent. Now इस सिनेरियो में आपका के इक्वलेंट जो होएगा वो होएगा टू के, सो ये आ गया आपका टू के। इस केस में आपका के इक्वलेंट जो आएगा वो होएगा के बाई टू। इसको के बाई टू कैसे आया, तो के multiplied by K divided by K plus K, so इसकी वैल्यू हो गई के बाई टू, सिंपल। और यहाँ पे आपके टी थ्री की इससे वैल्यू हो गई two pi under root M divided by K by two. तो ये आपका रेशो का सवाल है, ऐसे सॉल्व हो जाएगा। और two pi under root M तो आपके कांस्टेंट है ही है, तो इसको हम लिखेंगे T one is to T two is to T three, इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी, चलो डेटा पूरा लिख लेते हैं, M by K is to two pi under root M by two K is to two pi under root, एक काम करते हैं के टू ऊपर ले जाते हैं, टू एम बाई के। नाउ यहाँ से टू पाई एम और के आपके कैंसिल हो जाएंगे, सो आपका रेशो हो गया ये one is to one by root two is to root two, ये आपका रेशो हो जाएगा। ना इसी को अगर रूट टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका रेशो हो गया root two is to one is to two, ये आपका डिजायर्ड रेशो हो जाएगा। अगेन डिपेंड करता है कौन सा पहले कौन सा बाद में दिया हुआ है, पर अगर ये T one T two T three है तो ये आपका डिजायर्ड रेशो आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। It says a mass m performs oscillation of period T when hanged by a spring of force constant K. If the spring is cut into two parts and arranged in parallel, the same mass is oscillated by them, then the uh, new time period will be. तो सिंपल सवाल है, सिनेरियो uh, ये है कि आपका पहले uh, ये m मास uh, के uh, और L लेंथ की स्ट्रिंग के स्प्रिंग पे ऐसे लटका हुआ था और इसका टाइम पीरियड टी है। अब हमने क्या किया, इस स्प्रिंग को कट किया और दो पार्ट में इक्वल पार्ट में कम कट किया, सेम मास है ना, इक्वल पार्ट में कट किया है तो इसका ढीठपना आपका बढ़ जाएगा, इसकी वैल्यू टू के टू के हो जाएगी। क्यों? एन एल एम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। तो ये आपका के यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ टाइम पीरियड पहले वाले केस में लिखेंगे आप two pi under root M by K, इस केस में टी टू जो है आ, उसको आप लिखेंगे two pi under root M divided by, अच्छा अब ये दोनों आपके स्प्रिंग जो हैं टू के टू के के हो चुके हैं, इनको जब आपने पैरेलल में लगाया तो के इक्वलेंट हो जाएगा आप इसका फोर के, तो ये आ जाएगा आपका फोर के आ जाएगा। सो अगर आप इन दोनों को डिवाइड कर देंगे T two divide by T one, आ, उसकी वैल्यू हो जाएगी टू पाई एम और के कैंसिल हो जाएंगे, सो इसकी वैल्यू हो जाएगी, आ, one by two, which implies T two will be equal to T one by two, यानी कि आपका टाइम पीरियड जो है वो हाफ हो जाएगा इस केस में। नाउ टाइम पीरियड हाफ होने का मतलब ये है कि पहले अगर ये अपना कंप्लीट मोशन चार सेकंड में कर रहा था तो अब ये आपका मोशन दो सेकंड में करने लगेगा, ठीक है। सो अगर कोई आपसे, अ, टाइम पीरियड हाफ होने का मतलब पूछने लगे तो उसका मतलब ये होएगा कि अब इसका टाइम पीरियड हाफ हो गया, मतलब पहले जो कंप्लीट ऑसिलेशन इस जगह से वापस जाके अपनी जगह चार सेकंड में आ रहा था, अब वो दो सेकंड में आने लगेगा। Uh, एक और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है which says a mass m is suspended separately by two different spring, uh, springs of spring constant K1 and K2, uh, given the time period uh, and gives the time period T1 and T2 respectively. Uh, if the same mass is, uh, connected by both springs as shown in the figure, time period T, uh, is given by the relation, और हमें T1, T2 और T के बीच में रिलेशन बताना है। नाउ सवाल देखने सुनने में मुश्किल लगता है, सॉल्यूशन इसका लंबा कुछ लोगों को हो सकता है लगे, पर है नहीं, ठीक है। सो सिनेरियो ये है कि आपने पहले, लंबा है बट मुश्किल नहीं है, पहले एक एम मास को लटकाया के वन की स्प्रिंग से, इसका टाइम पीरियड आया टी वन। फिर आपने उसी स्प्रिंग से, आ, उसी मास को दूसरी स्प्रिंग से लटकाया, आ, जिसका के इक्वलेंट है के टू और टाइम पीरियड आया टी टू। अब आपने एक कॉम्बिनेशन बनाया, इन दोनों को पैरेलल में लगा के सेम मास लटकाया के वन और के टू और इसका टाइम पीरियड आया टी। अब हमें बताना है इन तीनों के बीच में क्या रिलेशनशिप है। नाउ पहले वाले केस के लिए अगर हम लिखेंगे T one will be equal to, two pi under root M by K one, अगर दोनों को हम स्क्वायर करके थोड़ा सा मैनिपुलेट करें, uh, तो हम इसको लिख सकते हैं K one will be equal to, K one इधर ले आते हैं स्क्वायर करके, will be equal to four pi square M divided by T one का स्क्वायर। ये आपकी पहली इक्वेशन बन जाएगी। सिमिलरली सेकंड वाले के लिए आप इक्वेशन बनाएंगे तो, uh, चलो कर ही लेते हैं पूरा। आपका T two will be equal to two pi under root M by K two, K two को इधर लाएं स्क्वायर करें, so K two will be equal to four pi square M divided by T two का स्क्वायर, ये आपकी सेकेंड इक्वेशन बन जाएगी। सिमिलरली थर्ड इक्वेशन के लिए हम लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों आपके, अ, पैरेलल में लगे हुए हैं, तो third equation T will be equal to two pi under root M divided by K one plus K two, ये आपका, अ, टाइम पीरियड होएगा। अगेन सेम, अ, मैनिपुलेशन हमने यहाँ करना है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं K one plus K two will be equal to four pi square M divided by T square. Now K one K two की वैल्यू जो है ये फर्स्ट और सेकंड से अगर हम यहाँ इंसर्ट कर दें तो अपनी लेफ्ट हैंड साइड बन जाएगी four pi square M यहाँ से divided by T one square plus ये वाली वैल्यू आ जाएगी four pi square m divided by T two square will be equal to four pi square m divided by T का square. Four pi square m, four pi square m का कैंसिल हो जाएगा, which implies one by T square is equal to one by T one square plus one by T two square. ये आपका फाइनल आंसर, फाइनल रिलेशनशिप आ जाएगा। ठीक है, अगेन इसी को uh, जो हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं उसमें डायरेक्ट ऐसे ना देख के T one, T one to the power minus two और टी वन ये वो लिखा हुआ है। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number D would be the right answer. Next यहाँ पे बात कर लेते हैं, हम टाइम पीरियड की बात ही कर रहे हैं तो एस एच एम के सवाल आपको पूरी Physics में ऑलमोस्ट फैले मिलेंगे। सो, कुछ स्टैंडर्ड जो आंसर्स हैं, कुछ स्टैंडर्ड जो आपके तरीके हैं या जो स्टैंडर्ड आपके इसको ऐसे कह सकते हैं फॉर्मूले हैं, उनको मैं यहाँ आपके लिए नोट कर देता हूँ। तो अगर आपका सिनेरियो है फ्लूइड मैकेनिक्स पे, इस पे बात करते हैं कि ये अगर आपका यूट्यूब है जिसमें आपने आइडियल लिक्विड अपना भरा हुआ है यहाँ पे एच हाइट तक, ठीक है, और उसके बाद इसको हल्की सी टपली मारी, ये आपका एक्स से ऐसे डिस्प्लेस हुआ और अब ये ऐसे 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 आपका जब मोशन करेगा तो इस केस में आप टाइम पीरियड लिखते हैं two pi under root H by G, ये आपका इस केस में टाइम पीरियड आएगा। एच आपकी यहाँ पे हाइट है। अगेन सिंपल वो है, आ, तरीका वही आ, वो है कि आप पहले इक्वेशन लिखें एफ नेट की इक्विलिब्रियम पे एक्स से डिस्प्लेस करें और उसके बाद F net is equal to वो तरीका वही है और ये रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट को ध्यान रखना, ठीक है। फ्लूइड मैकेनिक्स में ये पहली बात हो गई। सेकंड बात, फ्लूइड मैकेनिक्स में हम एक और बात करते हैं कि ये आपका ड्रम है, ड्रम को आपने पानी में ऐसे ऐसे सबमर्ज कर दिया है और ये आपकी एल लेंथ जो है अंदर है। इस केस में आपने फिर अगेन विल्ले बैठे थे, करने को कुछ नहीं थी, टपली मार दी, ऊपर से अभी ऐसे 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 कर रहा है, आपको टाइम पीरियड बताना है। तो इस केस में टाइम पीरियड की वैल्यू हो जाती है two point root L submerged divided by G, ये आपका टाइम पीरियड आ जाएगा इसके लिए, ठीक है। तो ये सिंपल सिंपल से आपके फॉर्मूले होते हैं। और एक और सिनेरियो है, यहाँ बना देता हूँ मैं आपके लिए कि ये आपकी बाउल है, उसमें आपने कंचा रखा है, इसका रेडियस तो कैपिटल आर है, ये जो छोटे सी गेंद है उसका रेडियस आपका स्मॉल are है। अब इसको आपने हल्का सा डिस्प्लेस कर दिया, ये ऐसे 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 करके अब आपका ऑसिलेट करेगा। तो इस केस में जो स्टैंडर्ड रिजल्ट आता है टाइम पीरियड वो हो जाएगा two pi under root R minus R by G. Result ध्यान रखना, क्या पता कब ज़रूरत पड़ जाए, ठीक है। आ, इसी के साथ साथ हम थर्मोडायनेमिक्स में या KDC में ऐसी बातें करते हैं। स्टैंडर्ड रिजल्ट है इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आपको ध्यान होने चाहिए कि ये मान लीजिए आपका सिनेरियो है कि ये आपका पिस्टन है और यहाँ पे आपकी आइडियल गैस है और इस पिस्टन का मास एम है वगैरह वगैरह। तो इस वक्त पिस्टन का मास और गैस का प्रेशर और वो और दोनों एक दूसरे को बैलेंस किए हुए हैं। आपके पास फिर विल्ला टाइम था, आपने इसको टपली मारी और अब ये ऐसे ऐसे एस एच एम कर रहा है। स्टैंडर्ड रिजल्ट है, याद रहेंगे तो कोई बुराई नहीं है, ठीक है। तो इसका जो टाइम पीरियड आता है वो आ जाएगा टू पाई अंडर रूट, ये फॉर्मूले याद होने चाहिए आपको, एम एच बाई पी ए। तो इसका टाइम पीरियड हो जाएगा two pi under root M H by P A, alright. So H आपकी ये हाइट है, पी इस गैस का प्रेशर है, ए आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है और एम आपका मास ऑफ पिस्टन है। ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्मूला हो जाएगा इस केस में। नेक्स्ट सिनेरियो यहाँ पे बनता है कि स्टैंडर्ड रिजल्ट है कि ये आपकी अर्थ है, अर्थ में आपने टनल खोद दी, पता नहीं क्यों, बट मान लीजिए आपने दो टनल ऐसे खोद दिए हैं, ठीक है। Again this is under the assumption कि अर्थ की डेंसिटी यूनिफॉर्म है, अंदर मॉल्टन कोर, लावा और सबकी हम कोई बात नहीं कर रहे हैं, बट यूनिफॉर्म डेंसिटी का स्फेयर मान के कर रहे हैं। और यहाँ से आपने किसी पार्टिकल को ड्रॉप किया तो यहाँ तक आएगा और वो एस एच एम करेगा। तो ये तो हो गया डायमीटर, ये कोई कॉर्ड भी हो सकता है। दोनों ही केसेस में आपका टाइम पीरियड फिक्स आता है और टाइम पीरियड की जो वैल्यू आ जाएगी T will be equal to, ये आपका रिजल्ट होता है standard two pi under root R by G, और उसे जब हम कैलकुलेट करते हैं ये लगभग 84.6 मिनट्स आता है। स्टैंडर्ड रिजल्ट है, ध्यान रखना कभी कोई पूछ ले तो डायरेक्ट वैल्यू यूज़ कर सकते हैं। एक और चीज़ है जिसको हम कहते हैं टॉर्शनल पेंडुलम। हालांकि इसके लिए मैंने लास्ट टाइम बोला था कि I will create a separate video जहां पे हम टॉर्शनल पेंडुलम और कंपाउंड पेंडुलम की बात करेंगे, बट इसका टाइम पीरियड एक बार बात कर लेते हैं। सो ये आपका टॉर्शनल पेंडुलम है, ऑलराइट। ये आपने इसको ऐसे बांधा हुआ है, इसका टाइम पीरियड टी आता है two pi under root I by C. I इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है और सी यहाँ पे आपका आ, इसका टॉर्शनल कांस्टेंट है। चलो टॉर्शनल पेंडुलम क्या होता है मैं आपको एक छोटा सा डेमो दे देता हूँ। आ, ये मान लीजिए आपकी एक डिस्क है और डिस्क अपने एक्सिस के अबाउट ऐसे घूम सकती है। उस डिस्क को आपने यहाँ पे जो डिस्क है उस डिस्क को आपने क्या किया कि यहाँ पे एक धागे से बांधा, धागा आपका मेटेलिक है और पर हम उसको मासलेस मानते हैं। उस धागे पे जब आपने बांधा और उसके बाद आपने इसको हल्का सा ट्विस्ट किया, तो जब आपने इसको हल्का सा ट्विस्ट किया तो इसके अंदर रस्सी में जो आपका धागा ऊपर स्ट्रिंग है, मेटेलिक स्ट्रिंग है, उसके अंदर हल्का सा ट्विस्ट जो आ जाएगा और जब आप इसको रिलीज करेंगे उसके बाद ये ऐसे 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 करके ऐसे चम करेगा। ये आपका टॉर्शनल पेंडुलम कहलाता है। इस पेंडुलम के ऊपर घड़ियां भी बनी हुई हैं, ठीक है। इसको कैलकुलेट करके, और इसको बहुत ज़्यादा हम यूज़ करते हैं इंजीनियरिंग में, इसका बहुत रोल है, बट अपने को इलेवन ट्वेल्थ में इसकी ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपका टॉर्शनल पेंडुलम हो जाएगा।
नाउ नेक्स्ट इसके ऊपर बात करते हैं। यहाँ पे आपके अगर कोई uh, जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक का चैप्टर ये पढ़ेंगे हम uh, या फिर एमईसी का चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ पे डाइपोल आते हैं। तो डाइपोल के केस में अगेन बहुत सारे वो हैं कि दो चार्ज रख के बीच में आपने एक तीसरा चार्ज रख दिया, उसको डिस्प्लेस किया, टाइम पीरियड निकालो, सेम तरीका आपको वहाँ इस्तेमाल करना है। मैं यहाँ पे आपको कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट लिखवा रहा हूँ सिर्फ। तो जब आप डाइपोल की बात करते हैं तो उसमें जो इलेक्ट्रिक डाइपोल होता है उसका जो टाइम पीरियड आएगा उसको आप लिखते हैं two pi under root I by P E. P E I आपका इनर्शिया फैक्टर है और पीई आपका वहाँ पे स्प्रिंग फैक्टर बन जाता है। सिमिलरली अगर आप मैग्नेटिक डायपोल की बात करते हैं तो उसका टाइम पीरियड हो जाता है two pi under root I divided by, यहाँ पे हम पी की जगह एम रिप्लेस कर देते हैं और ई की जगह बी, एम बी। तो ये आपका डायपोल जब ट्वेल्थ में पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपका ये स्टैंडर्ड डायपोल का मेथड हो जाता है। और कई बार इस पर डायरेक्ट सवाल पूछे हुए हैं, इसलिए मैं चाहता हूँ एसएचएम के चैप्टर में हम इसको यहाँ पे वो कर लें, इन चीज़ों का ये रिजल्ट ध्यान रखिएगा।